uttrakhand में जब से मानसून ने दस्तक दी है, उसके साथ ही प्रदेश में कई जगहों पर आपदा के हालात बन चुके हैं। एक तरफ प्रदेश के कुछ इलाकों में बारिश ना के बराबर हो रही है, वहीं कुछ पहाड़ी जिलों में अब तक कई बार बादल फटने की घटनाएं हो चुकी हैं। वहीं इस दौरान अब तक कई लोग अपनी जान भी गंवा चुके हैं। लेकिन सुकून देने वाली बात यह है कि आपदा के वक्त S D R F लोगों के लिए देवदूत बनकर लोगों को बचा रही है।
uttrakhand के पहाड़ी जिलों में मानसून पिछले कई दिनों से अपना कहर बरपा रहा है। वैसे तो हर साल ही मानसून के दौरान पहाड़ों में जनहानि होती है, लेकिन इस बार मानसून ने शुरुआत में ही कई जानें ले ली हैं। एक तरफ पिथौरागढ़ जिले में बादल फटने से कई घर तबाह हो गए हैं, साथ ही कई मवेशी भी बादल फटने से जमींदोज हो गए हैं। अब तक जिले में दस लोगों की मौत हो चुकी है। वहीं S D R F लगातार राहत और बचाव के काम में लगी हुई है। आपको बताते हैं कि कहां कहां पर S D R F राहत और बचाव के काम में लगी हुई है। पिथौरागढ़ में एक हफ्ते से चल रहा है राहत और बचाव का काम। S D R F Pithoragarh में करीब एक हफ्ते से लगातार रेस्क्यू का काम कर रही है। बारिश की वजह से कई गांव में भूस्खलन की घटनाओं में S D R F team rescue के काम में लगी हुई है। पहले भी सेरा घाट गेला, टांगा, धामी गांव के बाद आज मोरी और जारा जिबली में मलबे के घरों में घुस जाने पर टीम ने रेस्क्यू का काम किया। इस दौरान ग्यारह ग्रामीणों के लापता होने पर टीम ने रेस्क्यू का काम शुरू कर दिया। घटना की गंभीरता को देखते हुए S D R F की सेना नायक तृप्ति भट्ट ने अस्कोट, कपकोट और सरिया पानी से भी S D R F की टीमों को फौरन रवाना कर दिया। साथ ही S D R F वाहिनी से डॉग स्क्वाड टीम को भी टांगा इलाके में भेजा गया है। इसके अलावा अब तक टीम ने दस शवों को बरामद कर लिया है। साथ ही अभी भी सर्चिंग ऑपरेशन जारी है।
मानसून के दृष्टिगत जगह जगह पर अतिवृष्टि की घटनाएं सामने आ रही हैं, जिस क्रम में काफी दुर्भाग्यपूर्ण घटना जो पिथौरागढ़ में घटित हुई, उसमें लगातार S D R F की टीमों के द्वारा राहत और बचाव कार्य किया जा रहा है। हमारी डॉग स्क्वाड की टीमें भी वहां पर लगातार खोज और बचाव अभियान में लगी हुई है। इसके अतिरिक्त जो अन्य एजेंसीज है, एन डी आर एफ है, जिला पुलिस है, होम गार्ड्स है, उनका भी हमें लगातार समन्वय सहित हमारे ऑपरेशन अंजाम दिए जा रहे हैं। इसके अलावा अगर हम गढ़वाल क्षेत्र की बात करें,
मलबे में दबे लोग। अट्ठाईस जुलाई को पुलिस चौकी गोचर ने S D R F को सूचना दी कि घाट क्षेत्र के बुरा ग्राम सभा में बादल फटने से कई गौशालाएं मलबे की चपेट में आ गई हैं, जिसके बाद रेस्क्यू करने के लिए S D R F की टीम फौरन आपदाग्रस्त इलाके के लिए रवाना हो गई। इसके बाद टीम ने रेस्क्यू करके महिला देवेश्वरी देवी और रघुवीर सिंह को बाहर निकालकर उनको अस्पताल पहुंचाया।
पिथौरागढ़ के मोरी गांव में S D R F लगी हुई है लोगों को सुरक्षित जगह पहुंचाने में। पिथौरागढ़ के मोरी गांव में कुछ घरों में मलबा भर जाने के साथ इलाके के रास्ते और लोकल पुलिया टूट जाने की सूचना S D R F को मिलने के बाद लोगों की मदद के लिए S D R F की टीम फौरन ही पैदल आपदाग्रस्त गांव के लिए रवाना हो गई। लेकिन भारी बारिश और भूस्खलन की वजह से टीम को गांव पहुंचने के लिए चार जगहों पर लकड़ी के पुलों का निर्माण करना पड़ा। साथ ही ग्रामीणों को सुरक्षित जगह पर पहुंचाया गया। साथ ही छह मवेशियों को भी पुलिया से ही पार कराकर सुरक्षित निकाला गया। भारी बारिश की वजह से हुए भूस्खलन में एक महिला लापता। अट्ठाईस जुलाई को पिथौरागढ़ में जारा जिबली में भारी बारिश की वजह से हुए भूस्खलन से इलाके की एक महिला के लापता होने की सूचना पर S D R F की टीम करीब अठारह किलोमीटर पैदल चलकर आपदा प्रभावित गांव में पहुंची, जहां पर सर्चिंग का काम शुरू कर दिया गया और कड़ी मशक्कत के बाद महिला को ढूंढ लिया गया। वहीं अभी पिथौरागढ़ में चार जगहों पर सर्चिंग और राहत एवं बचाव का काम युद्ध स्तर पर चल रहा है, जहां पर S D R F की चार टीमें रेस्क्यू का काम कर रही हैं। साथ ही डॉग स्क्वाड की मदद भी ली जा रही है। सड़क बनाने के काम में लगी जे सी बी दुर्घटनाग्रस्त। ऋषिकेश की ढालवाला पुलिस ने S D R F को सूचना दी कि बयासी के समीप तोता घाटी में एक जे सी बी गहरी घाटी में दुर्घटनाग्रस्त हो गई है। सूचना मिलते ही S D R F ने तेजी दिखाते हुए घटनास्थल तक दस किलोमीटर पैदल जाकर रेस्क्यू का काम किया। इसके बाद जे सी बी के ड्राइवर कुलदीप सिंह का शव बरामद किया गया। रोप की सहायता से मुख्य मार्ग तक पहुंचाया गया और सिविल पुलिस के हवाले कर दिया गया।
दुर्भाग्यपूर्ण घटना जनपद टिहरी में घटित हुई, जिसमें लगभग दस से बारह किलोमीटर पैदल चलकर हमारी टीम ने जे सी बी ऑपरेटर के रेस्क्यू के लिए कार्य संपादित किया, परंतु उसकी जान नहीं बचाई जा सकी और वो मृत घोषित हुआ। इसके अतिरिक्त जो जनपद चमोली में घाट क्षेत्र में एक महिला का शव बरामद हुआ, जिसमें हमारी कोचर टीम रवाना हुई थी। और समय समय पर जो अतिवृष्टि के कारण मानसून के सीजन के दृष्टिगत जगह जगह पर जो लैंडस्लाइड्स की घटनाएं हैं, चमोली में पीपल कोटी की काफ़ी एक बड़ी घटना हुई जिसमें क्लोज एस्केप रहा, लामबगड़ है। इसके अलावा बद्रीनाथ हाईवे पर विभिन्न जगहों पर जो लैंडस्लाइड्स की घटनाएं हुई हैं और संपूर्ण राज्य के विभिन्न जनपदों में पेड़ों के गिरने की घटनाएं, तो उन सभी छोटी बड़ी घटनाओं में तत्काल S D R F की टीमें घटनास्थल पर पहुंच के उनके द्वारा अपनी तरफ से जो बेहतर राहत और बचाव कार्य का रेस्क्यू का संपादन किया गया।
मानसून के दौरान S D R F प्रदेश भर में देवदूत बनकर काम करती रही है। तब चाहे बात राजधानी दून में मकान गिरने के बाद तेजी से सर्च ऑपरेशन चलाने की हो या फिर पहाड़ों में रास्ता भटक चुके ट्रैकरों को घर पहुंचाने की, या फिर बात हो प्रदेश के पहाड़ी इलाकों में बादल फटने के बाद राहत और बचाव के काम की, हर वक्त S D R F की टीम ने आपदा के समय मुस्तैदी से अपना फर्ज निभाया है। देहरादून से योगेश सेमाल की रिपोर्ट।